प्रभून परमात्मा को पाने तथा उसका वास्तिक लाभ प्राप्त करने के लिए पवित्र बाइबिल में प्रमाण है कि प्रभू ने मनुष्य को अपना ही सुरूप बनाया छे दिन में सृष्टी रचकर सात्वे दिन विश्राम किया पुरान शरीफ में प्रमाण है कि हजरत मुहम्मत को खुदा स्वयम कह रहे है कि मैंने तुम्हें उस परमात्मा की महिमा बताने के लिए भेजा है वो परमात्मा कबीर है जिसने छे दिन में सृष्टी रची तथा साथवे दिन तक्त पर जाविराजा उसकी खबर किसी बाखबर से पूछ कर तो देखो कृपया अवश्य सुनिये जगत गुरूत तत्वतर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचर जयस्वामि राम देवा नजी गुरू माराज की महराज ज्यास, ठीक जबते। सर्वे संतों की, सर्वे भगतों की, जै धर्मी पुरसों की, स्री कासे दान की, जै स्री छुड़ानी दान की, जै स्री कृथा दान की, साथ सजी ग्रिब नमा नमा सत पुरै स्कूनाम सिकार गुरु के नई, सुर नर्म निजन सादवा संतों सर्वस्दि, सत गुरु सायब संत सबै, डंडो तुम परनाम आगे पीछे मात्य हुए तिनकों जा कुर्बाने, निराकर निर्वीशं, काल जाल बैवंजनं, निरलेपम निजनीरगुन, अकल अनुप बेसुन धुनं, सोहं सुर्तिशं आपतं, सकल समाना नीरतले, उज्वल हिरंबर हर्दमं, बेपरवाए था वार पार नैमत्यतं, ग्रिव जो सुमराश्यद होई, गणनायक गलताना, करोवनु ग्रसोई, पारस पदपरवान, अति गणे समनाउं, गणनायक देवन देवा, चरन कमल लोलाउं, आजैंत करुशेवा, प्रम्सक्ते संगेतं रिदेशिद आता सोई, अवगत गुने यतीतं, सत पुरश निर्मोही, जगदंबा जगदेशं, मंगल रूप मुरारी, तनमन अरपों शेशं, भगति मोकति बंदारी, सुर नर्मनी जन्द्या में, वर्मा विशन महेसा, सेस सेस मुखगां, वोजें आज गणे सा, इंदर को बेर सरीखा, वरुन धर्मराय ज्यां, समर्थ जी मन जी का, मन इच्छा फल पामें, तेतिस कोटी अदा, ठासे, उतरें बवजल पारा, कट है यमकी फांसे, तेतिस कोटी अदारा, द्यामें सेंस अठासे, उतरें बवजल पारा, कट है यमकी फांसे, सत्साहे कर जोरूं विनाती करूं दरूं चरन परशीश गुरुराम देवानंद जी महाराज ने दिया नाम बक्षीश कोटे कोटे से जिदा करूं कोटी कोटी परणे में चरन कमल में राखियों में बंदी जर्में गुना अव गुन किये तो बोत किये करत नमनी हारे बावे बंदा बक्ष दियो बावे गुर्दन उतर अव गुन मेरे बाप जी बक्षो ग्रीब नवादे जो मैं पूत कपूत हूँ बोर पिता कुनूच मैं अपरादी जनम का नक्सक बरे विकार तुम दाता दुख बंजना मेरी करस्वर कुता तेरे दरबार का मुतिया मेरा ना गले प्रेम की जेवडी जाँ खें चो माँ जाँ तो तो करो तो बावे डूँ दूर दूर करो तो जाँ जो राखो तो ही रहूँ जो देव सुख प्रम पिता प्रमात्मा पूरण ब्रम सारी सिर्ष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर प्रमेश्वर की असीम रजा से ये सतनारान कता प्रारम हो रही है सतनारान कारत होता है अविनासी प्रमेश्वर हम उसे सत साहिब कहते हैं सत साहिब कहो चैस सतनारान कहो अमर पुरस कहो अकाल मूरत कहो सब्द सुरूपी राम कहो प्रम अकसर ब्रम कहो प्रमेश्वर कहो राम कहो अल्ह कहो गोड कहो चैक रब कहो खुदा कहो ये सक्ती बोदक और प्रियाए वाची भासा बिन सब्ध होते हैं जो पराणी सत्संग के अंदर आते हैं उनको ग्यान होता है कि मानुसरी प्रमेश्वर ने किस वास्ते दिया था इसका वास्ते भी क्या कर्टेव था इससे हमने क्या लाब उठाना था और हम कर क्या रही थी जब तक हम सत्संग नहीं सुनते हैं तो हम अपने दैनी कारिये को जो समाज के अंदर रहकर कर रहे होते हैं उसी को सर्वेसव मान कर और उसमें तन्मन धंसे लगे हुए होते हैं और जब हम सत्संग के अंदर आते हैं तो हमारी आत्मा को ये बोद होता है कि मैं कौन हूँ, कहां से आए थे हमारा वास्तो करते हूँ क्या था और हम कर क्या रहे हैं और सत्संग का मिलना ये बहुत ही पुनकर्मों के से योग से हुआ करता है तुलसिदास जी कहते हैं सकल पदारत है जगमाही पर करम ही न नर्पावना है और जो पुन्यात्मा पर्भू की तडफ में तलास में लगी हुई हैं तो उन्होंने कोई न कोई अपना बगती मारग अपना भी रखा है और जो बगती बिलकुल नहीं कर रहे हैं अपने दैनिक करिया को जैसा भी उनको समाद से मालुम होआ उसको करती हुए अपने जीवन को वही तक्सीमित रखे हुए हैं अपने सत लोग सत लोग वो स्थाने जो कभी विनास नहीं होता वो सत लोग कहो, सत धाम कहो, रत्स धाम कहो, उसे आमर सथान कहो, सासवतम सथान कहो सदा रहने वाला जिसका कभी विनास नहीं होता उस सत लोग से चलके वो पूरन ब्रम सत पुरक स्वेम ही यहां काल के लोक में आते हैं यह किस प्रमांड इस जो तिन रिंदन ब्रम अर्था च्छर पूरुश के है और यहां पर जितने प्राणी इस काल के साथ यहां इक इस प्रमांड में रह रहे हैं यह अपने मूल सत्थान को भूल चुके है अपना मूल सत्थान ये नहीं है जिश में हम रह रहे हैं अपना मूल सत्थान सत लोग है जहां से हम बीच्छड कर आई हुए हैं और जब तक हम वहां नहीं पहुंच लेंगे तब तक हमें कोई यहां का सुख हमें सुख ही नहीं कर सकता वो जानकारी हमें केवल परमेशवर स्वेम आकर बता पाते हैं और कोई नहीं बता सकता उस सत्लों के बारे में ना बिरमा को मालूम ना सिरी विस्मो को मालूम ना सिरी शिव को मालूम जो यहां के तीन लोग के अदीशवर हैं एक एक विभाग के मंत्री एक प्रमांड के अंदर है जब वो प्रमिश्वर स्वेम आते हैं तो वो क्या बताते हैं राम नाम रटते रहू जब तक घट में प्राने कभू तो दीन दयाल के बिनक पड़ेगी काने मानुस जनम पाय के नहीं रटें हरी नामे जैसे कुआ जलब ना फिर बनवायो क्या कामे कभीर हरी की भगती करो तजविशियों रस चोजी बार बार ना पाऊगे ये मानुस जनम की मोजी रामर्टत कोडी भलो चूचू पड़े जो चामे बैस सुंदर सरीर किस काम का जामक ना ही नामे रामर्टत कन्या भली साक्यट भलान पूथे जैसे बकरी के गल्म गल्थना हाँ जिसम दूद नई मूथे लूट सको तो लूटियो राम नाम की लूटी पीछे फिर पिचताओगे प्राण जहांगे जूटी रामर्टत दारी दर्बला तूटी घर की चाने वो सुंदर मैल किस काम के चान भगती नहीं भगवाने परंपिता परमेश्वर पूर्ण ब्रह्म हमें ये बताना चाहते हैं कि मानुस्रीर पाक है जो नहीं रटे हरी नाम और जैसे कुवा जल्बना फिर पनुआया क्या काम जैसे जिस कूप में जल ना हो उसका नाम भले ही कुवा है परगुन कुवे के नहीं इस में इसी परकार जो मानुस्री प्राब प्राणी परभुगी विदीवत साधना नहीं कर रहे हैं पूर्ण परमात्मा की उनके बारे में कहते हैं कि वो प्राणी मानो स्रीर में ऐसे हैं जैसे जल रहित कुआ होता है मानो ना मवस्य है पर मन गुन मनुस के नहीं है मनुस का पहला गुन पर्थम करता है पर्भु की रागना और सद करम करना इस चीज का ग्यान हमें सद संग माने से होता है और सद संग के अबाओं से पराणी ना जाने कितने वो करम कर देता है जो इसने नहीं करने चाहिए थी वो अंजान पने में करता है इसको ग्यान नहीं होता है और सत्सिंग में आने से इसको ग्यान होता है जानकारी हो जाती है कि ये करम तुझो कर रहा है ये ठीक नहीं तो प्रमात्मा हमें बता रहे हैं कि कबीर हरी की भगती करो तजबिशियों रसचोच बाई बार बार ना पाओगे ये मनस्तिनम की मौच इस मानों स्रीर में कितना सुंदर आहर करते है जब मन चाहे दूद पी ले हैं मन चाहे जब इच्छा हो उसी से में रोटी खाले हैं बूख लगा है गर्मी सर्दी से बचने के लिए हमने पतले और मोटे कपड़ों का भी प्रभंद कर लिया प्राकरती कापदाओं से आंधी से तूफान से वरसा से ओलों से गड़ों से बचने के लिए भी हमने कोई च्छान डाल लिया कोई मकान बना लिया या कोई ठी बना लिया और कोई तकलीफ हो जाती है श्रीर में तो हम डॉक्टर से दिका लेते हैं और राहत पा लेते हैं और भी कोई बानसी प्रिशानी होती है त members को बता कि अपना दुख रो लेते हैं हलका कर लेते हैं और इतनी स्विदा पाकर के हम परभू और अधना नहीं करते हैं तो ये प्रमातमा हमारे से नराज हो जाता है और इतना नराज हो जाता है कि फिर हम पसू बनते हैं और हमारी जबान चीन लेता है बोल नहीं सकते हम बता नहीं सकते हमरे पेट मदरग है हम बता नहीं सकते हमारी टांग दूख है हम नहीं बोल सकते हमें प्यास लगी है नहीं बता पाऊंगे भूख लगी है और ना जाने कहां कहां जंगल में सह परिवार गोमते रहेंगे रेक सेकंड मैं कोई हिंसक पसू आवगा हमारे सह परिवार का विनास कर जाता है ये कष्ट हमें क्यों आए जब हम मानुशरीर में होते हैं उसमें प्रवू की बगती नहीं करते हैं तो मनमुखी करते हैं जो सास्तर के विरुद होती है उन दोनों का ये परिणाम निश्पन होता है विर्थ होता है गलत होता है प्रमात्मा बताते हैं कि जब तो मनुष्री नहीं रहेगा आपके पास फिर क्या होगा फिर पीछे तो पस्वा किज़े दीज़े बैल बना और चार पैर जंगल में डूल लेतरा तो नहीं पेट बरे एक पर विचार करके देखो उस बैल के जीवन पर पर हम मनुष्री निपाक इतनी स्वीता हो जाती है कि हम सोचते भी नहीं कि कभी हमारे साथ ये कैर टूट जागे या हमारे पास उमारे उपर भी ऐसी ये समझे हैं पहले भी आई होंगी या आगे भी आ जाएंगी इस दास को याद है जब छोटा सा था एक बैल था हमारे ये उपदेश लेने के बाद वो बाते फिर याद आने लगी निपहले अपनी गफलत मंफिरा करते थी बग्ती भी करते थे जैसी समाद से ग्यान था एक बैल था उस बैल के पिछले पैर के खुरों में और इतनी लंबी लोहे की कील गुषगी सुबह सुबह अंदेरे में जा रहा था और सारा दिन चलते चलते वा पूरी बैठी उसके नीचे की टोपी नहीं थी वो आपर कैप होता है वो नहीं था वो रिजेक्ट करकर डाल रखी थी और वो सारी अंदर गुषगी अब शाम तक बैल का पैर भी सूज गया और जबी इन पर नहीं रखा जा रहा अब ऐसे कोई गाउं में बै दुखा करते देशी वो बुलाया उसने का इसके गुटनों में कोई नस पे नस चड़ गई है और खो जाएगी ठीक उसके गुटने पर गुटने का उपर है पट्टी बांदनी शुरू कर दी गरम गरम कोई बांद कर जड़ी बुटी है कील लगी है खुर में और पट्टी बंदनी गुटने पर है अब वो बोल नहीं सकता वो बता नहीं सकता विचारा उठ नहीं सकता पड़ा रहा एक मेंने तक एक मेंने के पीछे उसकी अपने आप वो पक के और अपने आप उसमें रिसा निकला जब घरवालों के दृष्टी पड़ी फिर उसको किसी बुला बलो के उसमें से वो देखा इतनी लंबी कील निकली वो बाता भी यादाती है एक परमात्मा जब यह मनुश्रीर में होगा उस नादान पराणी ने कभी सोचा भी नहीं होगा यह दुर्गती तरी हो जागी अब ना यह भी नहीं बता पाए मेरे एक दरद को है इसलिए परमेश्वर में याद दिलाते है नादान ये दो दिन के इस दो दिन के जूटे सुकने पाक है तुम्हू लिगा उस बगवान को फिर याद करो परमेश्वर में पिता को कोई बात नहीं कहते हैं पीछ यह गई सो जाने दे बाकी की बचाओ अपनी अब जो पन्यात्मा सत्सिंग में आते हैं ऐसा नहीं कि उनों वो बगति नहीं कर रहा है वो तो जолूर बगति कहींने कहीं आड़ोनों निले रखी है तिवी तो उनमें कैसे कह के संत के दर्सन करने चलते है संत आई है नाम सुनते गदगद हो जाते हैं क्योंकि बगत आत्मा के अंदरे विश्य शकस कोती है परमात्मा के पाने की और उनको यह भी मालूम होता है के परमात्मा संत ही रूप में आ जाता है आता है और फिर वो ही अपनी महिमा आप बताता है और ना जाने कब और किस समय उसके दर्सन हो जाँ इसलिए ये प्रानी ये पैसी आत्मा उस परम्पिता के दर्सनार्थ ये तरफती रहती है उसके लिए फ़िर अपना कहीं ना कहीं, सच्संग में जाती है पिर जहां भी हम जाते हैं क्योंकि पुन्य आत्मा का एक सुभा होता है, यह जहां भी जातی है इसको सब अच्छे लगते हैं क्योंकि उस वहले में अच्छे हैं अब जैसे कोई चोर हो और वो चला जाए रस्ते में जा रहा है कि तर देर होगी रातना है और वो कहता किसी विक्ती जो अच्छी आत्मा का था भी मैंने रातना रुकना है तेरे यहां पर तो वो पुन आत्मा जो जिसमें आप खोट नहीं था जिसमें वो स्वम चोर नहीं था वो नेक आत्मा था वो उसको एक नेक आत्मा समझता है और कहता आजा भई रुक जाओ कोई बात नहीं आप यह आपी का तो घर है खाना खिलाता है और वहीं सुला देता है जाओ वो आप सोया हुआ होता है क्योंकि उसको उसको बन में यह नहीं कि यह चोर है क्योंकि उस्वेम चोर नहीं और वो जहे भला ही रातरी में कोई निकसान भी कर जाए उसका पर उसमें उसके मन में ये नीया ता ये वा सवमजोर होगा क्योंकि उससरम छोर नहीं और छोर के गर परे जागे जहे रिखा और कितना नेका आइमा डिट जा रहा तरह returns वो सारी राच और ना सो है कि ये कुछ उठा ना ले जा रहा है तरहे क्योंकि वो स्विम कमजोरी उसके अंदर है ऐसे जो पुन्यात्मा होती है उनमें आप दोस नहीं होता इसलिए वो जो भी जहां जाते हैं जिस भी सथल पर जाते हैं किसी संथ के दर्सना रजाते हैं उनके वचन सुनते हैं तो उनको सभी संथ बहुत अच्छे लगते हैं सब के विचार अच्छे लगते हैं और सब प्रभू की का मारगी बताते हैं इसलिए पुन्यात्मा में एक परभू के पाने की विश्य तरफ होने के कारण वो स्विम कोई अपने मन में एक बाद भी बाद भी नहीं आने देती अब कहने का तात्प्रिय अदास का ये है कि हम कोई भी कारिय को करें तो उस से पहले हम उसके बारे में पूर्ण प्रीचित होना चाहिए अब जैसे आमने किसी गाउं जाना है किसी सेर जाना है तो उस सेर का जाने से पहले दस आदमियों से तसलिक करेंगे कि मैंने वहाँ जाना है कौन सा रस्ता ठीक है अगर आम पहली बार जा रहे हैं और फिर प्रस्थान करेंगे ऐसे कोई बच्चा कोई ट्रेनिंग करता है कोई कोरस के लिए त्यारी करता है तो पहरे उसको पूरा ग्यान हो जाता है कि ये कितने वर्स का ये ट्रेनिंग कोरस है और इससे फिर मुझे लाब क्या होगा मेरी कितनी तनखा होगी तो ऐसे फिर वो जब उसको पूर्न ग्यान हो जाता है फिर वो तन मन धन लगा कर अपने शर्दड़की बाजी लगा कर उसको पूरा कर लेता है तो सफल हो जाता है ये दास ने क्या देखा कि जैसे मैं भी पहले बगती करता था लेकिन जो पहले हम बगती करते थे वो बगती हम ऐसी करते थे ना कोई सिर्था ना पैर था लेकिन आत्मा में प्रमात्मा की तरफ ज्यादा थी इस करके चाहे कोई मंदर में जाना होता मंदर में जाते थे या किसी तीरत पर कोई संकेत कर देता कि वहाँ जाने से हमारे बहुत लाब होते हैं तब वहाँ भी पहुँच जाते थे कोई बगवान स्री राम की पूजा बताता था तो उसकी पूजा भी हर दैसे करते थे स्री किर्षन का जाब बताते थे हरे राम हरे किर्षन वो भी जाब करते थे अच्छे लगते थे और ये दास हनुमान जी का पुजारी था बच्पन से ही चोथी कक्सा से ही किसी दोस्त ने साथी से पूछा भी कैसे बगतिकन बगवान की उसने बता दिया कि मैं तो अनुमान जी का वरत रखता हूं मंगलवार का और साथ बार अनुमान चालिसा करता हूं तो इस दास ने भी प्रारम कर दिया मंगलवार का वरत चौथी कक्षा से प्रारम किया था और सन 1988 तक करता रहा गीता जी का पाठ नियत किया करता था जन्मास्ट में का वर्थ क्योंकि हिंदु समाज में जन्म होने के कारण वही सिवपरान का पाठ विस्वपरान का धैन भी और जैसे भी अपने धार्मिक सास्तरा में अपलब थे उनको कही ना कही से पढ़ते रहते थे इस उदैसे से उनमें लिखा होता था कि इस समाज को जो पढ़ लेगा उसको ये लाब होगा इस समाज को पढ़ लेगा उसको ये लाब होगा तो हमने तो लाब जी ये भगती का इसलिए हम पढ़ते रहते थे कहने का भाव ये है दासका कि जब तक हमने यही निमालूम जो हम बगती कर रहे हैं इसका क्या लाब है और इससे हमें हानी हो रही है या कुछ लाब बुरा है तो हम उसको कर रहे हैं तो वो विर्थ बताई एक दर्मदास नाम के एक बहुत बड़े धनी विक्ती थे मध्य परदेश में एक बांदोगड सिथान है बांदोगड है वहां के वो रहने वाले थे और वो इतने रहीश थे आज से साड़े पांसो वरस पुरानी बात है इतने रहीश थे कि बांदोगड नरेश धर्मदास जी के पूरवज़ों से यानि उनके पता से वितिय साहता लिया करते थे जब कोई प्राकरती कापती आ जाती थी जैसे कोई अकाल पड़ जाना या कोई फलड आ जाता था इतना पैसा था उनके पास बांदोगड यह दास का कहने का इतना पैसा इतना सुक्षविता होने के उपरांट भी और पर्भू की तरफ जिस पुन्यातमा में है तो उसके पुन्करमा में कमी नहीं वो प्यारी आतमा ने एक गुरू भी बना रखे थे श्री रूप दास जी और उस पुर्देव ने उस प्यारी आतमा से बताया था बेटा हरे राम हरे किरसन का जाप जप ओम न में सुआय का भी जाप जप हरी ओम का भी जाप जप गीता जी का निथ पाट कियाकर पुतर तरा कल्ल्यांग हो जागा पुए आड' cycle तीरत श्यारत करने पुतर तो स्वर्द प्रापती होगी और चारह अधाम जो कर लेता उसका तो महा कल्यान हो जाता है अब हमने जैसे जिसने परभू की तलास है जो प्यास है उसने पानी की तलास है तो उसको कोई किदर ही संकेत कर दे वो दोड़ा जाएगा क्योंकि उसको प्यास है उसकी और जब तक उसको प्राफ्त नहीं हो लेगा तब तक वो गूमता ही रहेगा तो उस प्यारी आत्मा ने अपने गुर्देव के बताया नुसार अपना सब के रिया इप्रारम कर दी गुर्देव के आदेश नुसार जब वो तीरत बर्मन पर निकला तो सबसे पहले मुथरा पहुंचा मुथरा में जब पहुंचे तो वहाँ क्या किया कि एक मुथरा के तालाव में जब अगवान स्री किर्शन जी सनान किया करते थे कहते हैं उस पुवित्र सथल पर उस तीरित पर सनान किया और एक जन का लोटा भरिक है उसी पुवित्र सरवर से और बाहर अपना रख लिया फिर साथ में कुछ मड पलस्टर किया मिट्टी का लिपाई की गाएं का गोबर में लाके कुछ अक्सेतर को लिपा फिर उसके उपर एक सफेद सवच चदर विछाई है खुव साथ की हुई उसके उपर पहले करम कांड किया वगवान स्री किर्शन जी की मूरती अक्राथात विशनो जी की ठाकुर जी की मूरती को एक सुन्दर पलेट पर रखके उसको नलाया साथ पानी ते फिर पुराने कपड़े निकाल के अलग रख दिये थे फिर नलाया फिर स्वच कपड़े पेनाए फिर कंठी डाली तलक लगाया मुगट रख दिया और फिर धूप दीप लगाके गिता जी का पाठ पुरार्म किया इतने में वो पुर्ण प्रमात्मा पुर्ण ब्रम सारी सिर्ष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर साह उसमें वो कांसी में जुलाय का रोल कर रहे थे वहां आकर बैटके उस प्यारी आत्मा से ज़्यादा से ज़्यादा बीस या तीस फुट की दूरी पे और बड़े ध्यान पूर वक देख रहे हैं उसकी किरिया को धर्मदास्टी की किरिया को जब धर्मदास्टी ने देखा कि ये और क्या सरूप बना रखा था परमेश्वर ने एक जिन्दा मात्मा का जिन्दा मात्मा कैसे होते हैं मुसल्मानों में होते हैं जिन्दा मात्मा संथ उनकी एक ही जो न ओर कोट पहनते हैं उपर पूरा एक कोट टाइप सा चोगा बोलने उसने नीचे गोटनों से नीचे तका होता है पिंडलियों तक और वो पहन रखा और कच्छा होता है गोटनों से उपर तक लंबे-लंबे ये वेश बुसास उन संतों की होती है जिनको जिन्दा महात्मा कहते हैं जिन्दा संत कहते हैं शादू कहते हैं उस जिन्दा वाले महात्मा मा आक के रूप बना का प्रमात्मा उस प्यारी आत्मा के पास उसकी किरिया देखने के लिए बैठ गया विराजमान हुआ जब वो दरमदास ने देखा कि एक मुसलमान होक है और तेरी पूजा को देख रहा है तो इस से लगता है कि अच्छी आत्मा है हो सके तेरी बात को मान के ये सत्वगती कर ले वै और गीता जी जैसा सास्त्री पृत्वी पर नहीं है ऐसा वो समझाना चाता है इसलिए गीता जी के पाठ को उंचे उंचे सुर्मे पहले संस्कर्ट पढ़ा है उर्दहो मूलम अधाय साखम और फिर उसकी हिंदी पढ़ा है ऐसे पढ़ा है कि ये सामने वाला अट्रेक्ट हो जा और ये लग जा सत्वगती पह अब चक्कर क्या पढ़ा हुआ है कि हिंदू तो समझते हैं मुसल्मानों की बगती गलत और मुसल्मान समझते हैं हिंदू गलत साधना करते है और इसाई समझते हैं कि हम सरिष्ट ठीक है और सिक समझते हैं हम पूजा जो करें सवरस्रिष्ट है अब देखो यही बात इस पचार दिन में निरने होगा जो पुन्यात्मा कंटीने उस लगातार सुन लेगी उसको कोई संसय नहीं रहेगा साधना क्या होती है साधना तो एक ही है रो सरेस्टी है अगर वो मिल जावते है जब तक हमें वो नहीं मिलती तब तक हम एक दूसरे को ऐसरिस्ट रपने को सिरिस्ट मानते रहते हैं ये हमारी अलपजता होती है क्योंकि हम अपने चारों धर्मों के पुईतर सास्तरों को नहीं समझ पा रही अब उबरतमान में उनमें क्या अनमोल खजाना दबा हुआ है जिसके कारण हम नाना परकार की अपनी सोच बना के उस पाधारित हो चुके हैं और उनमोल सास्तरों से हम दूर हो लिए अब धर्मदास्ती किस ने जब अपनी सारी क्रिया कर ली और गिता जी का पाठ करके अपना बंद हुए समापन किया थाकुर जी की मूरती को अपने गठडी में बांध लिया तब परमेश्वर कबीर परमात्मा एक जीव का रूप साधान भक्त के रूप में बोलते हैं कहने लगे है वैसनो महात्मा वो परमात्मा एक जीव को तो महात्मा कहते हैं अपने आपको एक तुस्छ जीव बताते हैं क्या कहते हैं कि है महात्मा मैं बहुत भर्म लिया मैंने हिंदुओं के महापुरसों से भी संपर्क किया, हिसाईयों के जो संत हैं उनके पास भी पहुंचा हूँ, लेकिन अभी तक मेरे मन की, मेरी आत्मा की संतुस्ती नहीं हो पारी कि यह भक्ती मैं कर रहा हूँ, ठीक हूँ. और आपकी जो वक्ती है मुझे बहुत अच्छी लग रही है, आपकी प्यारी प्यारी आवाज मेरे हर्दे को खेंच रही है, ऐसे कहके वो प्रमात्मा, उस प्यारी आत्मा को अपने सत मारुका ग्यान बताने की चिस्टा करते हैं. इन बातों को सुनके दरमदास बड़ा प्रशन हुआ कि एक मुस्लमान होकर के और मेरी क्रिया को बड़ाची बता रहा है, तो बताने लगा, कहन लगा, जिन्दा बैठ चा, तरे भाग बड़े, जो आप मुस्लमान होकर के और मेरी बात को सेयन कर लोगे, बताओंगा, उसक देखो महातमा जी, हमने तो अपना जीवन कल्यान चाहिए, आज हम मुस्लमान है, कल ना जाने हम किस जनम होंगे, आज हम हिंदू है, ना जाने कल किस मजब में हमारा जनम होगा, अगर आतम कल्यान नहीं होती, यह मजब, और यह हमारी जाती, और यह सरीर, सर्वरत रह मुझे तो परभू चाहिए, आज हम हिंदू है, कल पसू बन जाएंगे, आज हम मुस्लमान है, कल हम पसू बन जाएंगे, आज हम इसाई है, तो कल ना जाने किस जूनी मसले जाएंगे, आज हम सिक है, तो ना जाने कहां हमारा डिरा होगा, अगर वक्ती ठीक नहीं बनी तो दर्मदास इस बात से बड़ा परवाईट हुआ और कहने लिए बैट जब मैं बताता हूँ आपको बगती अकान जी बताईए मैं ना गीता जी का पाट करते हैं नित हूँ और गीता जी एक ऐसा पुवितर सास्तर इसके बराव इसके तुल परच्वी पर सास्तर नहीं है और एक आदसी का परत रखता हूँ है मेरे गुर्देवना 68 तीरत करने की सला दी है मेरे को आदेश दिया है और उनके आदेश अनुसार में इन 68 तीरतों पर भर्मन के लिए निकला को हूँ शिरी राम किरसन का जाप जबता हूँ ओबन मेशुआय का जाप जबता हूँ सीवलिंग की पूजा करता हूँ और फिर क्या का कि हम कोई जीव इनसा नहीं करते हैं जिन्दा जीव इनसा माने वो कहना चाहते थे कि तुम मास खाते हो मुसलमान और हम हिंदु मास नहीं खाते हैं और जो मतलब कहानी सीधा पर डारेक उसका संकेत ही था कहले जो जीव इनसा करते हैं ना वो कभी सफल नहीं हो सकते हैं उनका जीवन तो बिल्कुल वर्थ चाहता है उनको तो पाप बहुत लगते हैं अब कभी परमेश्वर कहने लगे दरमदास मैं आप से एक प्रार्थना करूँ कहने लगे मातमा जी मैं आप से एक प्रार्थना करना चाहता हूँ आपका सुब नाम क्या है आप कहा से आये हू आपके दो बहुत अच्छी बातेया लग रही हैं मुझे ढरमदास्च सिर बताया कि मैं वैसकुल में जनम है मेरा वैसकुल में यानि बनिये हैं और मैं जो है वैसनो वैसनो जी के उपासक को है वैसनों सादू कहला थे हमारे गुर्देव हमने उनसे उपदेश लिए रखा है तो गुर्देव ने हमें बताया है कि गीता जी का नित्पाट करना है परमेश्वर ने कहा कि मातमा जी एक प्रशन है मेरे मन में मेरी शंका का समाधान कीजिए एक बोलो बेटा बोलो जी कहा बात है बोलो कबिर साब ने कहा कि देखो आपने अभी बताया कि गीता जी के नित्पाट करने से आत्मा का कल्यान हो जागा देखो आप और क्या करिया करते हो आप पित्तर पूजा करते हो दरमदास करने लगए हाँ जी पेत्टर पूजा करते है जो तर पूजा नहीं करें तो फिर तो हमारे पित्र को जो हना उनका जो हैसा आग नहीं पहुंच सकता और वो दुखी हो जाते है आपको भगवान स्री किरसन और राम की पूजा करते हो बिरमावी सुनुमेश की भी साधना करते हो अकान जी और गीता जी का नित पाठ भी करते हो अकान जी देखो गीता जी के पाठ करने से लाब नहीं जैसा गीता जी में वर्नन है ऐसा आचरन करने से लाब होगा एक जमीदार था वो विर्द हो गया और उसको संतान जब होई तो वो थोड़ी सी लेट होई पुतर जब उत्पती होई उनके तो वो विर्द हो चुका था जब लड़का बारा वरस का था तो वो पूतर पिता जब लगवग 60 और 55 औरस की आईूका था अब पिता ने सोचा कि तरह एकलाउता पूतर है कई अपने विवसाय में ये मार ना खा जावे है इसलिए क्यों ना मैं अपने अनुभाव को सारे जीवन के अनुभाव को और पूरा लिवरन लिख दो एक किसी पैड बही में उसने अपना पूरा एक्सपिरिंस हर क्रोब का हर फसल का किसे में बीजनी चाहिए उसमें कितना एकड में कितना बीज डलेगा कितनी बार उसकी किसे में उसमें पानी डाला जाएगा किसमें उसमें खाद डालनी है, फिर क्या सती ही होगी, उसको कैसे सम्वालना है, उसे सती हो जाता, उसमें ऐसे खाद डालना है, तो सब कुछ लिख के और एक पूरी बही के अंदर, यानि एक पैड डिख दिया, और कहा पोतर, इस पैड को पढ़ना, और इसकी अनुसार का पूत्र उस लिखे हुए लेख को पिता जी के द्वारा लिखे अनुभाओ को डेड़नी पड़ है और ऐसा करेगा नहीं जैसा उसमा वर्णन है तो क्या होगा क्या वो धनी हो जाएगा क्या उसका कल्यान होगा उसको लाब होगा धरमदास जी कहने लगे नहीं जी बिलकु हमरेगा तो ठीक इसी परकार जैसा अपने पूइतर सास्तर गीता जी में लिखा हार ऐसा आप नहीं कर रहे हो मैं नहीं कर रहा हूँ तो फिर क्या होगा कल्यान होगा या हानी होगी धरमदास जी कहने लगे यह तो हानी होगी और गीता जी नुसार हम नहीं करेंगे तो किस ने बोला दरमदास जी कहता है बे दड़के से कि भगवान स्री किरसन जी ने गीता बोला परमात्मा कहन लेगे दरमदास यही सबसे बड़ी भूल है गीता स्री किरसन जी ने नहीं बोला सरीर स्री किरसन जी का था बोलने वाला काल था और वो काल कौन है ये विरमा विश्रू में इसका पिता है और दुर्गा या सेरा वाली इन तिनों की माँ है इस बात को सुनका दरमदास की तोड़ी चड़ी और कहने लगा मुसल्मान हो गया तू कहने लगा तू मुसल्मान है ना इसलिए हमारे देवताओं की दुबेश्दी करना चाता है तुझ्य क्या मालूम गीता के बारे में तु क्या जान सकता है गीता के बारे में हमारे से ज़्यादा क्या तुम जाओगे कभीर साब ने कहा देखो स्वामी जी नराज ना हो मैं तेक संग कासमाधान चारा हूँ आपसे मैं तो आपका दास हूँ आप नराज ना हो आप एक बार गीता जी को उठा लो गीता जी कोई किसी का व्यक्ति विशिज का सास्तर नहीं है और ये पुईतर सास्तर उसमें लिखा गया था किसी ऐसी मजबूरियों के कार नालग हो गए है लेकिन हम एक हैं आज भी एक हैं जब थोड़ी सी विवेक्सिय सोचेंगे ता है आज भी दो नहीं लेकिन गीता जी में जो लिखा वो सोचो आप क्या लिखा है और किसने बोला है दरमदास चुप हो गया कि चल इसने कह लेने दे जो ये कहेगा थोड़ी सी देरोर सुन लेता हूँ भी क्यों तार्मी कात्माओं में एक विश्यस कसक होती है और ज्यादा बात भी बात नहीं होता बेसक दुखी हो रा था उनकी बातों से फिर सोचा के देखते ही क्या बताएगा इकरसन जी नहीं बोली तो और किसने बोली क्या जाने इन बातों को तो ऐसा वो सोचके पर मातमाने कहा देखो गीता जी के ग्यान की कब आुसकता पड़ी कि जब अर्दुन युद करने से मुना कर देता है और युद क्यों हुरा था कि कौरों और पांडों का आपस में भाई बत्वारा नहीं हुरा था एक भाई बत्वारा था ये कोई धरम युद नहीं था धरम युद हो तो यह होता जो सेनाओं पर लड़े एक देश दूसरे बदमासी करें तो उसके लिए सिर्दर की बाजी लगा तो धरम युद होता है और ये तो एक भाईयों का अपस में बत्वारा था ये नहीं हो रहा था लड़ाई होगी और जब युद दोनों का बत्वारा नहीं हो रहा था तो बगवान स्री करसन तीन बार गए थे सांती दूद बनके और दोनों को समझा रहे थे भाईया लड़ाई ठीक नहीं युद बहुत बोरी चीज होती है दोनों को बैठकर खुब समझा के देखो ये सब पत्वी यहीं है अर्बों खर्बों विक्ती इस पर कबजा करकर मर गए है राजा चले गए इनको पर अपनी राज को बना बना के अज उनका नामों निसान नहीं है रावन जैसे चले गए वकवाद करके भाई यह योद अच्छी बात नहीं है लेकिन नहीं माने बन्दी छोड कबीर साहेब की जै स्वामी राम देवानंजी गुरु माराज की जै सर्वे संतों की जै सर्वे बतों की जै धर्मी पुरसां की जै स्री कशी दां की जै स्री छुडानी दां की जै श्रीकरोथा लांखी साथ साहे ग्रिव नमान मौशत पुरेश कौनाम सिकार गुरु की नहीं सुर नर्म निजन सादवा संतों सर्वसदी में सत गुरु सायब संत सबै डंडो तम पर नामें आगे पीछे मद हुए है किनकों जा कुर्बाने निराकार निर्विशं काल जाल बैवंजन निरले पमनिज नीर गुनं अकल अनुप बेसुन दुनं सोहं सुर की समापतं सकल समाना नीरतले उज्वर हिरं बरहर्दम बेपरवाय था है एवार पार नैमाद्य तम गृवजो सुमर सेदवोई गननायक गल्तान करो अनुगर सोई पारशपद परवान आदि गनेश मनाँ गननायक देवन देवा चरन कमन लोलाँ आद अन्त गनुषेवा प्रम्सक्ती संगीतं रिद शिद दाता सोई अगत गुन अतीतं सत पुरस निर्मोही जगदंबा जगदीशं मंगल रोप मुरारी तनमन अर पूशेशं भगति मुखति भंडारी सुर नर्मनी जन्द्यावे दर्मा विश्ण महेशा सेस सेस मुखगावे पुजय आदि गनेशा इंद्र कुबेर सरीखा वरू धर्म राय ज्यावे समरत नीवन जीका मनी इच्छा पलपावे तेतिस कोटी अदारा द्यावें सेसे अठाशी उतर बवजल पारा कट है यम की फांशी तेतिस कोटी अदारा द्यावें सेसे अठाशी उतर बवजल पारा कट है यम की फांशी कर चोरूं विनाती करूं दरों चरण परशी से गुरुराम दिवानद जी महराज ने दियो नाम बक्षी से कोट कोट से जिदा करूं कोट कोट परण चरण कमल मा राखियों मैं बन दी जाम गुलाम कुटा तेरे दर बार का मतिया मेरा नाम गले प्रेम की जेवडी जाखें चो भाजाओं मैं तो तो करो तो बावन दुर दुर करो तो जाँ जाँ राखो तो ही रहूं जो तेरी वो सुखाँ आव कुण किये तो बहुत किये करत नमानी आर बावे बंदा बक्ष दियों बावे गर गनुता आव कुण मेरे ही बाप जी बक्षो गरीब नवा जी जो मैं पूत कपूत हूँ बहर प्यता कूला जी मैं अपरादी जनम का नक्सक बरे विकारे तुम दाता दुखे बरजना मेरी करसवर प्रम्पिता प्रमात्मा पूरन ब्रह्म सारी सिर्ष्टी के रचन हार कुल मालिक कबीर प्रमिश्वर की असीम करपा से आज ये पांच दिविश्य विशाल सत्संग प्रारम हो रा है ये उस सुब्समागम का प्रारम है जो उस प्रम्पिता प्रमिश्वर के अपने सत लोग से इस काल के लोग में परगट होने का वो सुब्दिन जेश्ट सुधी पूर्ण मासी है जेश्ट ये वो प्रमिश्वर अपने सत लोग को त्याग कै यहाँ बनारस के अंदर विकर्मी समथ 1455 सं 1398 के अंदर जेश्ट सुधी पूर्ण मासी ब्रह्म मुरत सुर्य उज्वर होने से डेड़ घंटा लगबग पूर्ण जो होता उसे ब्रह्म मुरत कहते हैं मैं आकर के लहर तारा तलाब वरन असी अथात कांसी के अंदर एक बालक रूप बना के एक कमल के फूल के उपर गराजमान कोई थी उस परमेश्वर का यहां आगमन हमें उस सत ग्यान का ग्यान होना उस यतारता का ग्यान होना हम कौन हैं कहां से आए थे और हम किन कारनों से यहां काल के जालमा हसे हुए हैं यह सब जानकारी उसी परमपिता परमेश्वर पूर्ण ब्रह्म ने प्रमक्सर प्रुशने अर्थात अकाल मुर्थ सबसुरू पीराम कवीर देव ने कवीर साहिव ने आके हमें बताया उसके उपलक्स में ये पांच दिविश्य विशाल सत्संग मना जारा है ऐसे सुब समागम सद्यों प्रियांत प्रारम हुआ करते हैं वैसे तो संतों की कमी नहीं संसंगों का अभाव नहीं सुरुताओं की कमी नहीं लेकिन जैसा हमारे पुईतर सास्त्रों में पूरो प्रमान था और वो हम तक नहीं पहुँच पाया अब वो हमारे तक पहुँच रहा है ऐसे समागम हमें अगर ये दास कहें कि युगों प्रियांत ही प्राप्त होते हैं तो भी थोड़ा समझेना क्योंकि जब तक हमें तत्व ग्यान नहीं होगा तत्व ग्यान और तत्व ग्यान के बिना हमारे सामने वो सच्चाई नहीं आ सकती जो जिसकी हमें युगों से तलास थी वो तत्व ग्यान देता कौन है वो तत्व दर्सी कौन संथ है और ये अभी तक हमारे तक क्यों नहीं पहुंचा यही जानकारी इस पांच द्विसिये विसाल सच्चंग के अंदर पुन्ना आत्माओं को दी जाएगी ये तत्व ग्यान हमारे तक क्यों नहीं पहुंचा इसका कारण मुख्य कारण ये रहा के वो तत्व संदेश्वम प्रमेश्वर आकर के देता है उसको पांचमाँ वेद भी कहते हैं चारवेद हम सुनते आए हैं रगवेद, शामवेद, यजुरवेद और अथरवेद इन चारवेदों के अंदर ग्यान तो है लेकिन तत्व ग्यान नहीं है ग्यान तो बहुत हुझ है और पूजा की विधी जो है वो चारवेदों में केवल ब्रहं तक किया है और महिमा पूर्ण ब्रह्म, परब्रह्म इन तीनों प्रमात्माओं की भी है बगती कैसे करने चाहिए, कौन पक पूजा के योग परभू है वो भी जानकारी पुवित्र स्यारों वेदों में तो था उन्हें की सारांस पुवित्र गीता जी के रुपलब्द है उनमें साथ में ये भी लिखा है कि जो ग्यान मैं बता रहा हूँ वेदों को बोलने वाला परभू और साथ में गीता जी के बोलने वाला परभू वो स्रुम कह रहा है कि मैं उस परमेश्वर के बारे में नहीं जानता उस तत्व ग्यान के बारे में नहीं जानता अपने तक्की विधी बता देते हैं जैसे गीता जी में बता है कि चारों वेदों का सार गीता जी है गीता जी में बता है के ओम नाम का जाप है मेरा अध्याय नंबर आठ मंतर नंबर 13 फूज़ गीता जी में लिखा है गीता बोने वाला भगवान कहता है के माम बरम मुझ बरम का ओम इती एक अकस्रब विफारन अनुशंरन मेरा तो केवल एक ओम नाम है जो उचारन करना है और ये कब तक शिमन करना है ये याती तजन देहम ते याती प्रमामगतिम जो उसको अंतिम स्वास तक तजन देहम स्वास छोड़ने तक जाप करता है मेरी प्रमगतिकों प्रापत होता है कौन गीता बोलने वाला खगवान कहता है के मेरा तो केवल ओम नाम है और ओम नाम के जब से मेरे से जो लाव मिलेगा वहां तक की प्रमगति तुझे प्रापत हो जागी और फिर बताया है कि मेरी जो गती है मैं जो साधना दूँगा मुझ से जो लाव तुझे होगा वो भी पूर्ण नहीं है वो भी अनुतमाम है क्यों अनुतमाम है? क्योंकि वो पूर्ण प्रमात्मा ही पूजा के योगे है उसी की वक्ती से प्राणी को पूर्ण लाव होगा उसी की वक्ती से पाप कटेंगे पापों का विनास होगा जनम मरतू रहीत होंगे और अपनी वक्ती से बताते हैं कि मेरी वक्ती से तो नहीं जनम मरन मिटे करम का दंड भी नहीं कट सकता जैसा किया है वैसा ही भोगना होगा और अरजन युद्ध भी करना होगा पर मेरा सिम्न भी करते रेना होगा अब ये तत्व ग्यान आपके सामने आ रहा है ये सब मिलाकर ही पांचमा वेद होता है जिसमें वरतमान के सभी सास्तरों का सारांस और साथ मौस्परंपिता का वास्त्विक ग्यान इसे तत्व ग्यान अर्थात सुकसम वेद सवसम वेद के नाम से जाना जाता है देखिएगा पुवितर गीता जी गीता किसने बोला है ये ब्रह्म बोल रहा है ये काल बोल रहा है गीता जी को इसमें जाय नमबर आठ का और नीचे देखिएगा ये तेरा नमबर स्लोक है मंत्र है इसमें का कि ओम इती एक अक्सरम माम ब्रहम मुझ ब्रहम का व्याहरन अनुशमरन मुझ ब्रहम का तो केवल एक ओम अक्सर है यही इती माने यही एक ओम अक्सर है यह प्रियाती तजन दे हम और जिसको अंतिम स्वास तक उसकी साधना करनी होगी जो अंतिम स्वास तक शरीर छोड़ने तक तजन दे हम शरीर छोड़ने तक सहयाती प्रमामगती वो मेरी प्रमगती को प्राप्त होता था तब मैं जो लाब दे सकता हूँ ब्रहम बोरण राह है तो व उसको प्राप्त होगा जो केविल ओम नाम जपेगा, अन्य कोई मंतर नहीं और अपनी प्रामगती को बहुता जो मैं दती दूँगा उसको वो कैसा कैसी बताई है ये देखो इनका शरलार्थरी देख लिजिए सविंद्रियों के दुप ये तु पुरु बारमें का है बाहर में का, सब इंद्रियों के द्वारों को रोग कर तथा मन को हर्दे देश में सथिर करके, उस जीते खेमन की द्वारों को मस्तख में स्थापित करके, परमात्मा संबंदी योगधारना में ओम सथित होकर, यहां से है तेर में का, यह जो पुरुश ओम यह बारा और तेरा इकटा है इस अर्वाग कियानों ने ओम इस एक आक्सरम एक आक्सर रूप ब्रहम यानि मुझ ब्रहम को माम लिखना था माम ब्रहम मुझ ब्रहम को उचान करता हुआ करता है उसके अर्थ सरूप अनुसमरण माने चन्तन करता हुआ शरीर को त्यार जाता है वह प्रुश प्रावम गती को प्रहपत हुता है अब इस कार्थ कə आपनता है वास्तों है कि ओम एक ओम नीचे लिखा है यह ओम ओम इति इति माने यह Lore एक एक आक्सर का मां भ्रहम मुझ भ्रहम का उचारण करके अनु समण माने शमण करने करने का है और वो तजन देहम सरीर त्याग कर जाता हुआ यानि इस अंतिन स्वास तक इसका भजन करेगा तो मेरे द्वाली प्रमगती को प्राप्थ होगा ब्रहम कहता है कि जो मैं अन्तिन सतीथी यानि चोथी मुक्ती दे सकता हूँ आपको वो दे दूँगा चोथी मुक्ती प्राप्थ भी हंस जनम मर्दू से रहित नहीं है और नही करमों का डंड आपका शमाप्थ हो सकता इसलिए कहा है कि मेरी भगती भी विरत है अब देखिएगा साथ में दहे का अठार मा मंतर है गीता बोलने वाला भगवान कहता है कि मेरी भगती भी उतम नहीं है अनुतमाम है अज़ाय नमबर अठारा साथ का और मंतर से लोग देखें अठार है क्या लिखा है कि मेरी भगती चयार परकार के करते है एक अर्थार्थी आरत जग्यासू उनमें से ग्यानी सबसे उतम है ग्यानी तो उसके लिए लिखा है कि उतारा सर्वें एवं मेते ग्यानी तु आत्मा एवं मेमतम मेरे विचार में ये सभी ग्यानी आत्मा हैं तो उदार जिनको पता लग्या कि प्रमात्मा की वक्ति के विना जीवन वर्थ है तो इसमें बताया कि जो ग्यानी वो हैं जिनको पता लग्या कि प्रमात्मा की वक्ति के विना जीवन वर्थ है और उनको ये ग्यान हुआ कि कीवल एक प्रभू ही भगती योगे है अन्य नहीं तो उनकी बारे में पहा कि मेरे वाली माम मने मुझ में ही अनुतमाम माने घटिया व्यर्थ की गती यानि जो मेरे वाली प्रम गती है उसको श्वम भगवान कहरे अनुतमाम मेरी इस अनुतमाम गती में आस्रीत रही क्योंकि उनको वो पूर्ण प्रमात्मा का मारक दर्सन करने वाला तत्व दर्सी संत नहीं मिला आप देखिए इन्होंने अनुतमाम माने क्या लिखा है अति उत्तम लिख दिया ये लिखना चीए था अति व्यर्थ अनुतमाम माने अति उत्तम नहीं होता अब देखिएगा चौथे जाये का चौतिसमें स्लोक में दिखा है कि अगर तुझे प्रमपिता पूर्ल बर्म की बक्ती चाहिए तो उस तत्व दर्सी संत की तलास कर ले और उस ग्यान को तुझे तत्व दर्सी ग्यानियों के पास जाकर समझ अजया नमबर चार का कर दो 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 झाल झाल